नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Prep पर। सुपर थर्टी सीरीज जो करंट अफेयर की हम डिस्कस कर रहे हैं उसमें 210 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि सात एपिसोड हो चुके हैं। आज ये आठवां एपिसोड है। इसके अंतर्गत भी हम खेल के ही बारे में बात करेंगे। खेल के अंतर्गत सारे खेलों को कवर करते हुए उसके पुरस्कार, जो भी रिकॉर्ड बने हैं उनके बारे में बात करेंगे। एशियाड को इसमें कवर करेंगे, कॉमनवेल्थ को कवर करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके, जिनके पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा है। मैं ओम पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं इस एपिसोड का पहला प्रश्न, लेकिन टोटल में 211 प्रश्न। शूटर राही सरनोबत के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? इंडोनेशिया में हुई महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में भारत की राही सरनोबत ने स्वर्ण पदक जीता। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली वह दूसरी भारतीय निशानेबाज महिला या पुरुष बनी। और तीसरा स्टेटमेंट है, उन्होंने 2014 के ग्लासगो राष्ट्रमंडल खेलों में भी स्वर्ण पदक जीता था। ये तीन स्टेटमेंट आपके सामने है, आपको बताना है कौन सा सत्य है। आप टेस्ट भी इसमें दे सकते हैं। टेस्ट देने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, प्रश्न को सुनना है, अपना विकल्प पहले टिक कर लेना है, अपना आंसर, और उसके बाद में हमारी बात को सुनना है, उससे आंसर मिलान करना है और फिर इसको शेयर कर देना है। तो इसमें देखिए दूसरा ये गलत है, ये ऐसा करने वाली फर्स्ट महिला या पुरुष बनी है जिन्होंने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता है, और एक और तीन सही है, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, यानी कि 212 नंबर प्रश्न है, हाल ही में एशियाई ओलंपिक परिषद द्वारा भारत के किस पारंपरिक खेल को मान्यता प्रदान कर दी गई? तो ये जो मान्यता प्रदान की गई है वो खो खो को प्रदान की गई है। किसको प्रदान की गई है? खो खो को। तो ये आपको ध्यान में रखना है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है। खो खो आप लोगों ने खेला भी होगा बचपन में। तीसरा प्रश्न है, 213 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? इंग्लैंड दौरे पर भारतीय कप्तान विराट कोहली ने सौरव गांगुली के बतौर भारतीय कप्तान विदेश में सबसे ज्यादा टेस्ट रन बनाने की रिकॉर्ड को तोड़ दिया। यहाँ पर देखिए दो आपको तथ्य मिल रहे हैं, एक तो रिकॉर्ड तोड़ दिया, वो अपने आप में तथ्य है ही है, किसका रिकॉर्ड तोड़ा? सौरव गांगुली का। दूसरा है इंग्लैंड दौरे पर, कभी-कभी पूछ लिया जाता है ये कब किया गया। सौरव गांगुली ने भारत की कप्तानी करते हुए विदेश में 28 टेस्ट में सोलह सौ तिरानवे रन बनाए थे। कोहली ने इसे मात्र 19 टेस्ट में ही तोड़ दिया। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं और आंसर हो जाएगा सी। इससे दो तीन प्रश्न बन सकते हैं, आप ध्यान रखिएगा। 214 नंबर प्रश्न है, हाल ही में बीसीसीआई ने किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया मुख्य कोच नियुक्त किया है? तो ये आप याद रखिए, आपको पता भी होगा, रमेश पवार हैं जिनको नियुक्त किया गया है। रमेश पवार भी आपको लिखा मिल सकता है, याद रखिएगा। 215 नंबर प्रश्न है, हाल ही में भारत की किस शतरंज खिलाड़ी ने विश्व के बारहवें सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बनने की उपाधि प्राप्त की? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और अभी ये 14 साल एक माह और एक दिन के हैं और ये है निहाल सरीन। इन्होंने सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बनने की उपाधि प्राप्त की है।
216 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताने हैं। पहला स्टेटमेंट है 12 अगस्त 2018 को राफेल नडाल ने रोजर्स कप का पुरुष खिताब जीता। 15 अगस्त 2018 तक राफेल कुल 80 खिताब जीत चुके थे। यहाँ पे डेट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे कुछ इधर उधर जीते हो तो उसकी गारंटी ना मैं लेता हूँ ना पेपर में भी ऐसा पूछ लिया जाता है। और तीसरा प्रश्न है, राफेल नडाल सर्बिया के खिलाड़ी हैं। तो ये तीन स्टेटमेंट हैं, तीनों स्टेटमेंट में से आपको सही बताना है और मैं बताना चाहता हूँ कि पहला और दूसरा तो सही है, तीसरा स्टेटमेंट गलत है, लेकिन मैं नहीं बताऊंगा कि राफेल नडाल कहाँ के खिलाड़ी हैं। आप लोगों ने इतना पढ़ा है राफेल नडाल के बारे में कि आपको जानना चाहिए, तो आप बताइए कि राफेल नडाल कहाँ के खिलाड़ी हैं। सही आंसर है सी, इसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। 217 नंबर प्रश्न है, जुआन एंजल नैपोर्ट को फीफा भ्रष्टाचार मामले में शामिल रहने के लिए 9 वर्ष जेल की सजा सुनाई गई। वे किस देश के फुटबॉल परिसंघ के पूर्व प्रमुख थे? तो ये दक्षिण अमेरिका के थे। जुआन एंजल नैपोर्ट यहाँ के फुटबॉल परिसंघ के पूर्व प्रमुख थे और इनको सजा सुनाई गई है। ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। 218 नंबर प्रश्न है, 18वें एशियाई खेलों में पुरुषों की 1500 मीटर दौड़ में किस भारतीय एथलीट ने स्वर्ण पदक जीता? 1500 मीटर जरूर ध्यान रखिएगा। और ये हैं जिनसन जॉनसन। जिनसन जॉनसन ने ये जीता है और इनका ये पहले 400 मीटर में और जो प्रतियोगिता हुई थी उसमें ये नहीं जीत पाए थे, लेकिन जस्ट उसके एक दिन बाद फिर से प्रतियोगिता जब हुई तो 1500 मीटर में इन्होंने जीता। ये एशियाई खेलों की बात हो रही है। एशियाई खेल कहाँ हुए थे? इंडोनेशिया के दो शहरों जकांत, जकार्ता और प्योंगयांग में हुए थे। ये दोनों आपको ध्यान में रखना है, प्रश्न निश्चित रूप से यहाँ से पूछे ही जाने हैं एशियाड से। इंडोनेशिया में चल रहे एशियाई खेलों में भारत के लिए पदक जीतने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने? तो चल रहे यहाँ लिखा है, यानी कि हो चुके हैं। ये पहले क्वेश्चन मेरे पास सेट रखा हुआ था जो मैं डेली डिस्कशन करता हूँ, उसमें से मैंने लिया है। तो सबसे युवा जो खिलाड़ी बने वे कौन बने, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे युवा खिलाड़ी, ये इंडोनेशिया में जो एशियाई खेल हो रहे हैं उसमें जो भी पदक जीते हैं उसमें से आपको बताना है। और ये हैं शार्दुल विहान, 15 वर्षीय खिलाड़ी हैं, डबल ट्रैप स्पर्धा में इन्होंने पदक जीता है। 220 नंबर प्रश्न है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सबसे सफल गेंदबाज झूलन गोस्वामी ने अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचों से संन्यास की घोषणा कर दी। उनके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, पहला स्टेटमेंट है भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सबसे सफल बल्लेबाज रही हैं। दूसरा है अड़सठ अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचों में इक्कीस दशमलव नौ चार की औसत से छप्पन विकेट प्राप्त किए हैं और 2006 में इंग्लैंड के विरुद्ध अपना अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच का इन्होंने पदार्पण किया था और बांग्लादेश के विरुद्ध अपना आखिरी टी ट्वेंटी मैच इन्होंने खेला। बताइए ये चार जो विकल्प हैं इनमें से कौन सा असत्य है, ये बताना है। और बिल्कुल ध्यान से पढ़ेंगे तो इस प्रश्न में ही इसका उत्तर है और वो है ए। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि ये गेंदबाज थी और यहाँ पे मैंने बल्लेबाज लिख दिया, लेकिन कभी-कभी होता क्या है ऊपर ध्यान ही नहीं जाता है। तो ऐसे भी आप सही सही से जब प्रश्न का उत्तर न निकले तो कई बार पढ़ा कीजिए जिससे कि उत्तर निकल आते हैं। तो इसका ए ऑप्शन ही हो जाएगा और बाकी सब सही है, रटे रहिएगा। ऐसे प्रश्न को पूछे जाते हैं स्टेटमेंट देके। 221 नंबर प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने क्रिकेट के किस प्रारूप को अपनी मंजूरी प्रदान की है? तो ये जो मंजूरी प्रदान की गई है वो टी टेन लीग की है। टी टेन लीग की मंजूरी प्रदान की गई है, याद रखिएगा। टी ट्वेंटी होता है ना, टी टेन की। हाल ही में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला पहलवान बनने की उपलब्धि किसे प्राप्त हुई, किसने प्राप्त की है? तो यह है Vinesh Phogat. B option is correct option. एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता ये प्रथम भारतीय महिला पहलवान है। 223 नंबर क्वेश्चन है, विदेशी सरजमी पर टेस्ट मैचों में सर्वाधिक रन बनाने वाले भारतीय कप्तान विराट कोहली ने यह उपलब्धि किस स्टेडियम में प्राप्त की? किस स्टेडियम में इन्होंने यह उपलब्धि प्राप्त की? अगर आपसे ये पूछा जाए तो ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम में है, वहां पे इन्होंने ये उपलब्धि प्राप्त की है। अगला प्रश्न है 224 नंबर प्रश्न, हाल ही में भारत थाईलैंड ओपन बैडमिंटन प्रतियोगिता, थाईलैंड ओपन बैडमिंटन प्रतियोगिता के महिला एकल स्पर्धा के फाइनल में भारत की पीवी सिंधु को किसने पराजित कर प्रतियोगिता का खिताब जीत लिया? तो न, ये जो है नाओमी ओकुहारा, इसने पीवी सिंधु को हराया और ये खिताब जीता थाईलैंड ओपन बैडमिंटन का। याद रखिएगा सी ऑप्शन, ये नाओमी ओकुहारा बहुत इंपॉर्टेंट नाम ये है। जापान के लिए इसने इस समय कई प्रतियोगिताओं में, यहाँ पे एशियाई खेलों में भी जीत दर्ज की है। एशियाई खेलों में मैं गलत बोल गया, इसने नाओमी ओकुहारा जो है इन्होंने उनको हराया है, जो सेरेना विलियम्स को, और उनको ये आदर्श मानती थी। ये स्टेटमेंट सही है। 225 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के कार्यकारी बोर्ड ने वर्ष 2022 में होने वाले शीतकालीन ओलंपिक खेलों में सात नई स्पर्धाओं को शामिल किया। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कितनी स्पर्धाओं को शामिल किया गया है, तो सात। पहला स्टेटमेंट। दूसरा, इनमें महिला मोनोबाल, पुरुषों और महिलाओं के लिए big air free style skiing, मिश्रित वर्ग में short track speed trekking, ski jumping, skiing aerials और स्नोबोर्ड क्लास को शामिल किया गया है। तो ये खेलों के नाम भी इंपॉर्टेंट हैं, ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। पूछा जा सकता है इनमें से किस खेल को नहीं शामिल किया गया है या शामिल किया गया है, तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। C option is correct option. 226 number प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की? तो सभी प्रारूपों से इन्होंने संन्यास ले लिया मोहम्मद कैफ ने, और दस बारह बारह साल से लगभग ये खेल वोल नहीं रहे थे और इन्होंने एज ए कोच वो कमेंटेटर अपनी जो आगे का कैरियर है वो स्टार्ट कर दिया है और इन्होंने अब संन्यास की घोषणा की है। 227 नंबर प्रश्न है, प्रश्न संख्या 227, हाल ही में 100 इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले विश्व के पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बने? तो ये हैं शोएब मलिक। शोएब मलिक के बारे में आप जानते होंगे, ये पाकिस्तानी प्लेयर हैं। तो ये 100 इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले विश्व के पहले पुरुष क्रिकेटर बने हैं। 228 नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 1000 रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो ये हैं फखर जमा। फखर जमा ये भी पाकिस्तान के ही खिलाड़ी हैं और इन्होंने 1000 रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है वनडे क्रिकेट में। दो सौ उनतीस नंबर प्रश्न है, Formula One race German Grand Prix 2018 के विजेता कौन है? 2018 की जो हुई है तो इसके विजेता हैं लुइस हैमिल्टन। ये याद रखिएगा, जर्मन वाले की मैं बात कर रहा हूँ, आगे अभी दूसरी बात होगी। तो ये Lewis Hamilton German German Grand Prix जो हुई है रेस, उसके विजेता हैं। 230 नंबर प्रश्न है, सत्य कथन आपको बताने हैं। जापान ओलंपिक समिति ने 2020 टोक्यो ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों के शुभंकर यानी मस्कट को लॉन्च कर दिया। और दो स्टेटमेंट और हैं कि 2020 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों हेतु नीले चेकधारी शुभंकर सोमाइटी को नाम दिया गया है और वहीं ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक और ओलंपिक खेलों हेतु लाल चेकधारी शुभंकर को मिराइतोवा नाम दिया गया है। तो ये दो स्टेटमेंट हैं, मतलब दूसरे तीसरे और पहला स्टेटमेंट है ही है। पहला तो बिल्कुल करेक्ट है, दूसरे तीसरे में थोड़ी सी गड़बड़ी है। उसमें यही अंतर है कि ग्रीष्मकालीन जो ओलंपिक खेल है उसका मिराइतोवा है और जो पैरा ओलंपिक है उसका है सोमाइती, यानी कि ये दूसरा और तीसरा ये गलत हो जाएगा। इसमें मशकट तो ये है लेकिन ये चेंज हो गए हैं, तो इसका केवल एक सत्य हो जाएगा, C option is correct option. दो सौ इकतीस नंबर प्रश्न है, Formula One car race British Grand Prix के विजेता चालक कौन है? वहां पे जर्मन की बात हुई थी, यहाँ पे Formula One car race British की बात हो रही है, तो ब्रिटिश वाले में सेबेस्टियन वेट्टल हैं, ध्यान रखिएगा, वहां पे लुइस हैमिल्टन थे। 232 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताना है। भारत इंग्लैंड टी ट्वेंटी श्रृंखला भारत ने दो एक से जीत ली। श्रृंखला में सर्वाधिक एक सौ सैंतीस रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया और आर अश्विन क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में तीन या उससे अधिक शतक लगाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बने। ध्यान से पढ़िए स्टेटमेंट, उत्तर मिल जाएगा। पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा स्टेटमेंट गलत है। ये रोहित शर्मा ही ऐसा करने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं विश्व के, जिन्होंने तीनों, तीन या उससे अधिक शतक लगाए हैं तीनों प्रारूपों में। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, केवल एक और दो सही है। 232 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से आपको सत्य कथन बताना है। 2018 I I A F, I A A F विश्व under twenty athletics championship Ratina stadium Tampere Finland में संपन्न हुई। दूसरा स्टेटमेंट है, भारत की धाविका हिमा दास ने चैंपियनशिप की महिलाओं की 400 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक इक्यावन दशमलव चार छः सेकंड में जीता। और इसमें सेकंड याद रखना जरूरी नहीं है, बस स्वर्ण पदक जीता इंपॉर्टेंट है। और हिमा दास से पूर्व भारत की दो महिला खिलाड़ियों ने विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था। तो इसका तीसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है। आंसर हो जाएगा सी, एक और दो, ये दोनों सही हैं। ऐसा नहीं है, ये दो महिला खिलाड़ियों ने ऐसा नहीं जीता था, एक भी महिला खिलाड़ी ने नहीं जीता था, पहली बार इन्होंने जीता है। 234 नंबर प्रश्न है, हाल ही में संपन्न एफ आई जी फिक कलात्मक जिम्नास्टिक विश्व चैलेंज कप 2018 में वाल्ट स्पर्धा में स्वर्ण पदक विजेता भारतीय कौन है? तो यह है दीपा कर्माकर। ये वाल्ट वाली स्पर्धा आपको पता होगी, पहले भी ये जीत चुकी हैं कई प्रतियोगिताएं। 235 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन को पहचानिए। सत्य कथन में देखिए कौन से सत्य हैं। पहला स्टेटमेंट, भारत की स्क्वैश खिलाड़ी दीपिका पल्लिकल को राष्ट्रमंडल खेल महासंघ सी जी एफ के एथलीट सलाहकार आयोग में एशिया का नेतृत्व करने के लिए चुना गया। और दूसरा स्टेटमेंट है, उनकी नियुक्ति भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा की गई है। दोनों स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़िए, पहला तो सत्य है लेकिन दूसरा गलत है। इनकी ओलंपिक संघ के द्वारा नियुक्ति क्यों की जाएगी, ये राष्ट्रमंडल खेल महासंघ ने ही इनकी नियुक्ति की है, तो दूसरा गलत है। सत्य पूछा जा रहा है तो केवल एक इसका उत्तर हो जाएगा, A option is correct option. 236 number प्रश्न, हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच पद से इस्तीफा किसने दिया है? तो ये है तुषार अरोठे। तुषार अरोठे ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच पद से इस्तीफा दे दिया। जो खिलाड़ी थी उन, उनका कहना था कि इनका जो कोचिंग करने का तरीका है वो हमें पसंद नहीं आ रहा है, यही आरोप इन पे लगा था। दो सौ सैंतीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में भारत से सबसे युवा एवं विश्व के दूसरे सबसे युवा शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? भारत से सबसे युवा, और ये शतरंज ग्रैंड मास्टर की बात ऐसे ही हो रही है, तो यह है आर प्रागनंदा, प्रागनानंदा, ये याद रखिएगा। और ये अभी 12 साल के ही हैं। ऐसे ऐसे लोग रिकॉर्ड बनाते हैं। देखिए, किस भारतीय बल्लेबाज ने भारत और अफगानिस्तान के बीच खेले गए क्रिकेट के मैच में लंच से पूर्व शतक बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बनने का गौरव हासिल किया? तो यह है शिखर धवन। लंच से पूर्व ही इन्होंने क्या किया, शतक बना दिया। तो ये D option is correct option. 239, दो सौ उनतालीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताना है। महिला Asia cup T twenty cricket tournament 2018 Kuala Lumpur Malaysia में संपन्न हुआ। दूसरा स्टेटमेंट है, बांग्लादेश ने लगातार दूसरी बार महिला एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का खिताब जीता। और तीसरा स्टेटमेंट है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का पुरस्कार भारत की हरमनप्रीत कौर को प्रदान किया गया। तीन स्टेटमेंट ये दिए हुए हैं, तीनों स्टेटमेंट में से आपको बताना है कौन सा सत्य है। पहला स्टेटमेंट सत्य है, तीसरा स्टेटमेंट सत्य है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। दूसरी बार लगातार नहीं, बांग्लादेश ने पहली बार ऐसा करके दिखाया है, लगातार की तो बात ही नहीं है। तो ये ए आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। और अब 240 नंबर प्रश्न हमको देखना है, जो इस एपिसोड का अंतिम प्रश्न है। भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 100 मैच खेलने वाले देश के दूसरे फुटबॉल खिलाड़ी बन गए। पहले खिलाड़ी कौन है जिन्होंने ये कारनामा किया था, 100 मैच खेले थे? तो ये और कोई नहीं, बाईचुंग भूटिया का नाम आपने सुना होगा, वही है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। ये 30 प्रश्न आप और तैयार कर लीजिए, यथासंभव जितना हो पाएगा और प्रश्न आपको मिल जाएंगे। पीडीएफ आपको जल्दी से जल्दी मिलेगा। डिवाइस में प्रॉब्लम के कारण पीडीएफ उसी में है, ये दूसरी डिवाइस से, किसी दूसरे की डिवाइस से मैं काम कर रहा हूँ, इसलिए बार बार कई बार देखिए वीडियो को पॉज करना पड़ रहा है, कुछ गड़बड़ हो रहा है। ठीक है, thank you, thank you very much, all the best. और अच्छा लगेगा तो शेयर जरूर कीजिएगा, जो प्रश्न मैंने पूछे उसको बताइएगा, कोई क्वारी होगी तो पूछिएगा, गलती वैसे की नहीं गई है, अगर हो गई होगी तो आप फैमिली मेम्बर हैं, आपकी जिम्मेदारी है कि उसको सही करें। Thank you.